प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले नाग के डस्ते ही महिला ने कर दिखाया ये खतरना कारणामा डॉक्टरों ने भी पकड़ लिया सिर्फ साप इस धर्ती पर डायनासोर के युग से ही है इतने लंबे समय में हम सांपों के बारे में बहुत सी बातें जान चुके हैं फिर भी सांपों की दुनिया आज भी रहसमी नजर आती है कहते हैं कि सांप इस धर्ती पर 130 मिलियन साल से है दुनिया में सांपों की लगभग 2500 से अधिक प्रजातियां पाई जाती है इन में से केवल 20 प्रतिशत प्रजातियां ही जहरीली होती है भारत में सांपों की करीब 300 किसमें पाई जाती है सांप के बारे में कहा जाता है कि वे किसी भी चीज को चबाकर नहीं खाते बल कि सीधे निगल जाते हैं वैसे तो साप इंसानों पर हमला नहीं करते लेकिन यदि कोई उन्हें छेड़े या परिशान करे तो वे उन्हें छोड़ते भी नहीं वहीं कुछ साप ऐसे भी होते हैं जो बिना मतलब भी इंसानों पर हमला कर देते हैं आज हम आपको एक ऐसी महिला के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने बहुत बहादुरी के साथ एक साप का सामना किया उत्तरप्रदेश के बहराईच की रहने वाली ए महिला ने ऐसी दिलेरी का काम किया है जिसके बाद से वे मीडिया की सुर्खियों में है साप ने काटा महिला को हरदी थाना क्षित्र के शाहप कुर मौजा क्राम निवासी महिला मीर कला वीती देर रात शौक्च के लिए जा रही थी घर में शौक्च मौजूद ना होने की वजह से वे हर रोज खेतों में जाया करती थी भीती रात भी ऐसा ही कुछ हुआ जब वे शौक्च जाने के लिए निकली तभी उसका पैर एक जहरीले साप पर पढ़ गया और साप ने उसे काट लिया उसके बाद महिला ने जो बहादुरी का काम किया वे वाकई का बिल इतारीफ था दरसल जब महिला ने देखा कि उसे एक साप ने काट लिया है तो वे शौर मचाने लगी और उसने साप को हाथों से पकड़ लिया उसने अपनी साडी के सहारे साप को पकड़ कर डिबे में बंद कर दिया महिला की आवाद सुनकर उसके परिवार वाले घटना स्थल पर पहुंचे जिसके बाद उसने साप काटने की बात बताई महिला अपने घरवालों के साथ जिला अस्पताल एलाज कराने पहुंची इस दोरान वह साप को भी अपने साथ अस्पताल लेकर गई अस्पताल में साप को देकर वेह मौजूद सभी लोग हैरान रह गए वहाँ साप को देखने के लिए लोगों की भीड लग गई महिला ने डॉक्टर को बताया कि उसे साप ने काट लिया है और वेह उसे अपने साथ पकड़ कर लाई है यह सुनते ही डॉक्टरों ने आननफानन में महिला का इलाज शुरू कर दिया बतादें जिस साप ने महिला को काटा था वेह इतना जहरीला था कि महिला का शरीर काला पड़ गया था जिस किसी को भी इस घटना के बारे में पता चल रहा है वे महिला की बहादुरी की तरीप कर रहा है पूरे शरीर में जहर फैलने की वजह से महिला की हालत काफी नाजुक हो चुकी थी लेकिन साब को देखने के बाद डॉक्टरों ने इलाज तुरंट शुरू कर दिया बता दे अब महिला की हालत थिर बताई जा रही है